इस वीडियो में बात करेंगे आईआरएफसी के बारे में। आईआरएफसी शेयर के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पे काफ़ी सारे लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है, उसके बारे में देखेंगे। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। सबसे पहली बात ये आप देखेंगे कि ऑल टाइम पे स्टॉक लगभग 600% से ऊपर का रिटर्न यहाँ पे दे चुका है। फिलहाल अगर हम बात करेंगे तो जब भी स्टॉक स्टेबल कंडीशन में हुआ है, एक ज़बरदस्त तेज़ी बना है स्टॉक में, जो कि मैंने आपको पहले भी इस स्ट्रेटजी को बताया हुआ था और आज भी बताऊंगा और आने वाले टाइम में भी इस स्ट्रेटजी को आपके साथ शेयर करना चाहूँगा मैं हरदम, कि जब भी स्टॉक आपको स्टेबल कंडीशन में दिख जाता है रेलवे के स्टॉक, चाहे वो आईआरसीटीसी हो, आरवीएनएल हो, आईआरएफसी हो, इरकॉन हो या फिर जो भी कह लो आप रेलवे सेक्टर के स्टॉक्स, तो यहाँ पे दोस्तों इनमें काफ़ी सारे ये चीज़ कॉमन देखने को मिलता है। जब भी स्टॉक स्टेबल होता है उसके बाद एक ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिलता है। इसी स्टॉक की बात करेंगे तो एक टाइम पे आप देखेंगे कि कितना स्टेबल कंडीशन में स्टॉक ट्रेड कर रहा था, बीस पच्चीस के अंदर, बीस पच्चीस तीस के अंदर, बीस पच्चीस तीस के अंदर, ऐसे करके। उसके बाद एक ज़बरदस्त तेज़ी हुआ, फिर थोड़ा स्टेबल हुआ, थोड़ा डाउन होकर, फिर थोड़ा तेज़ी हुआ, फिर थोड़ा डाउन होकर स्टेबल हुआ, फिर एक ज़बरदस्त तेज़ी हुआ, फिर थोड़ा डाउन होकर स्टेबल हुआ, फिर एक ज़बरदस्त तेज़ी अभी के टाइम में लगातार देखने को मिल रहा है, कह सकते हो यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं जब भी स्टॉक रेलवे के, मैंने आपको यहाँ पे इस स्टॉक को हंड्रेड के आसपास भी बोला हुआ था कि जब भी स्टॉक स्टेबल होता है तो एक मौका बनता है, हंड्रेड के आसपास बोला हुआ था। और फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो और भी बहुत सारे शेयर्स हैं जहाँ पे मैंने बताया हुआ था कि स्टेबल कंडीशन में आता है तो आराम से आप सोच सकते हो फ्रेश एंट्री के लिए। बाकी लोग क्या करते हैं, जब भागना शुरू हो जाता है उस टाइम पे एंट्री लेने के लिए सोचते हैं। और कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो जब स्टॉक में ऑलरेडी काफ़ी ज़बरदस्त रैली हो चुका है और ऑलरेडी भाग रहा है स्टॉक, और वहाँ पे दोस्तों अगर आप एंट्री लेते हो एकदम पीक प्राइस पे, तो कह सकते हो वहाँ पे मतलब रिटर्न मिलने के चांसेस तो है वो अलग की बात है, बट एक रिस्क वाला भी वहाँ पे फेज निकल के आता है कि हो सकता है वहाँ से थोड़ा सा गिरावट में देखने को मिल जाए, फिर वहाँ पे आपको हो गई अभी हम जैसे ही एंटर किए गिर गया, फिर थोड़ा एग्जिट किए फिर ऊपर चला गया, ऐसे करके मतलब दोस्तों अगर हम बात करेंगे। बाकी और भी कुछ बातें करेंगे हम वीडियो में, वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। और अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। और वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने financial advisor से एडवाइस लीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है। बाकी शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे दस महीने में आईआरएफसी के स्टॉक ने करीब पाँच सौ परसेंट का मतलब कह सकते हो बढ़ा यहाँ पे, और मार्केट कैप अभी के टाइम में दो लाख करोड़ तक पहुंचा। दोस्तों अगर हम बात करेंगे दो लाख करोड़ तक मार्केट कैप पहुंच चुका है। दोस्तों अगर देखा जाए तो लगभग आप देखेंगे यहाँ पे निकल के आ रहा है न्यूज़, मार्केट कैप दो लाख करोड़ तक पहुंचा, जो कि अगर हम बात करें तो इसकी वजह यहाँ है जो भी हमें देखने को मिल रहा है। बाकी अगर हम दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, भारतीय रेलवे वित्त निगम अगर हम बात करें आईआरएफसी ने आज एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की, क्योंकि इसका बाजार पूंजीकरण अगर हम बात करें दो लाख करोड़ पार कर गया है। अगर हम बात करें यहाँ पे इसका पूंजीकरण पहली बार दो लाख करोड़ को पार कर गया, और जिससे यह उपलब्धि हासिल करने वाली नौवीं भारतीय कह सकते हो पीएसयू कंपनी बन गई। अगर हम बात करें यहाँ पे नौवीं भारतीय पीएसयू कंपनी बन गई हासिल करने वाली दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे।
तो कहीं ना कहीं ऑलरेडी स्टॉक जो है एक न्यूज़ निकल के आया था जो लार्ज कैप में स्टॉक जो है एंटर हो चुका है। अब लार्ज कैप में एंटर हुआ, उसके बाद यहाँ पे दो लाख करोड़ का मार्केट कैप भी हो गया। और जो लार्ज कैप में एंटर हुआ, कुछ पहले, ज़्यादा पहले का न्यूज़ नहीं है, कुछ ही दिन मतलब देखा जाए तो यहाँ पे कुछ ही सप्ताह कह सकते हो पहले का न्यूज़ है कि लार्ज कैप में एंटर हुआ। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो ऑलरेडी जो भी लार्ज कैप में इन्वेस्टेड करने वाले लोग, इंटरेस्टेड लोग होते हैं, जो कि लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं, मतलब जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं उसकी बात मैं कर रहा हूँ, तो वो इन्वेस्टर्स आएंगे लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करना जो पसंद करते हैं। और कहीं ना कहीं दोस्तों लार्ज कैप में रिस्क थोड़ा कम होता है, इसलिए लार्ज कैप में स्टॉक में कह सकते हो कि यहाँ पे जो भी हमें देखने को मिलता है। बाकी अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे सारी चीज़ें एक एक करके जो भी आप पढ़ ही सकते हो। और बात करें और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में यहाँ पे देखेंगे कि हमें क्या देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे इस बीच अगर हम बात करें, भारत सरकार यहाँ पे कह सकते हो जी ओ आई द्वारा आगामी 2024 के बजट रेलवे के बुनियादी ढांचे को विकास के लिए नए निवेश की घोषणा की उम्मीद है। और प्रत्याशित अगर हम बात करें मजबूत यहाँ पे क्यू थ्री परिणामों के साथ मिलकर इन शेयरों को अपनी ऊपर की ओर रैली जारी रखने के लिए प्राप्त समर्थन प्रदान कर रही है। और जो भी आप देखेंगे यहाँ पे तो देखते हैं क्यू थ्री का हमें क्या रिजल्ट निकल के आता है, वो आने के बाद पता चलेगा। फिलहाल दोस्तों बात करें और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में देखेंगे, I R F C is now more valuable than M and M and Bajaj Auto and nineteen other Nifty fifty stock. आप देखेंगे I R F C जो मोर वैल्यूएबल हो गया है इन सबसे, कह सकते हो एम महिंद्रा एंड महिंद्रा भी है और Bajaj Auto and nineteen other Nifty stocks से अगर देखा जाए तो यहाँ पे I R F C near sixty percent move in January itself a made best कह सकते हो month for the share on record. The stock has earlier gain fifty three percent in the month of September last year. आप देखेंगे यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है, ये जो न्यूज़ निकल के आया दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे जो भी अगर हम बात करें I R F C, अब आप देखेंगे यहाँ पे देखेंगे M and M Bajaj Auto और नाइनटीन अन्य निफ्टी फिफ्टी शेयर से अधिक मूल्यवान है। और दोस्तों अगर हम बात करें अभी के टाइम में एक रिकॉर्ड बनता हुआ हमें दिख रहा है, हिस्ट्री कह सकते हो लगातार। और अगर हम बात करें और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, सारी चीज़ें आप देख ही सकते हो यहाँ पे। indian railways finance corporation limited के शेयर अब रिकॉर्ड ऊंचाई पर कारोबार कर रहे हैं। अब देखेंगे यहाँ पे शुक्रवार को नौ परसेंट भी बढ़ा। और यहाँ पे अगर हम बात करें और आज, आज के दिन भी यहाँ पे हमें बढ़ता हुआ नजर आया। और अगर हम बात करें यहाँ पे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह, आप देखेंगे इसका मतलब यहाँ है कि I R F C न केवल सबसे मूल्यवान रेलवे स्टॉक है, बल्कि एक अब देखिए यहाँ पे इक्कीस निफ्टी फिफ्टी अब देखिए यहाँ पे घटकों से भी अधिक मूल्यवान है। अगर हम बात करें जिसमें कुछ महिंद्रा एंड महिंद्रा और देखेंगे बी पी एस एल और यहाँ पे बजाज ऑटो भी देखने को मिल रहा है, अन्य शामिल है इसमें। अगर हम बात करें बी पी एस एल और बजाज ऑटो और महिंद्रा एंड महिंद्रा जो भी अगर हम बात करें इन सबसे वैल्यूएबल मतलब कह सकते हैं यहाँ पे निकल के आ रहा है न्यूज़ जो भी देखने को मिल रहा है फिलहाल। और I R F C का जो कि अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो मार्केट कैप भी आप देख सकते हो, मतलब कि कह सकते हो कि लगातार मतलब टू पॉइंट वन लाख करोड़ मतलब दो लाख करोड़ को भी कह सकते हो क्रॉस कर चुका है। M and M zero point two point zero three crore और बजाज ऑटो का two point zero two crore मतलब zero point zero two crore lakh जो भी है, लाख करोड़ अगर हम बात करें टू पॉइंट वन लाख करोड़, two point zero two lakh crore, two point zero three lakh crore, ऐसे कुछ देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पे देख ही सकते हो। तो कह सकते हो काफ़ी नंबर मैं कह सकता हूँ यहाँ पे काफ़ी ऊपर मतलब यहाँ पे देखने को मिल रहा है। IRFC अगर हम बात करें, इन सबसे काफ़ी वैल्यूएबल बन रहा है। अगर देखा जाए तो इन सभी स्टॉक्स में जो भी यहाँ पे निफ्टी का जो स्टॉक यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो, इन सबसे काफ़ी वैल्यूएबल नजर आ रहा है अभी के टाइम में। जनवरी में स्टॉक लगभग साठ परसेंट की बढ़त के साथ इस रिकॉर्ड पर यहाँ पे कह सकते हो शेयर में जो भी आप देखने को मिल रहा है। बाकी देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे ऑलरेडी अगर हम बात करेंगे और भी कुछ न्यूज़ के ऊपर हम बात करेंगे, उससे पहले देखेंगे आज के दिन में तेजी nine point nine eight percent का देखने को मिला है, मतलब आज के दिन भी वापस देखने को मिला है, मतलब लगभग दस परसेंट का तेजी आज के दिन। ऑलरेडी बाई साइड में कितना क्वांटिटी, सत्रह लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे क्वांटिटी ऑलरेडी बाई साइड में लगा हुआ है। सत्रह लाख दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे क्वांटिटी ऑलरेडी बाई साइड में लगा हुआ है। ऑर्डर मार्केट क्लोज होने के बाद भी कह सकते हो एक ज़बरदस्त बाइंग हमें लगातार देखने को मिल रहा है। आज के दिन देखेंगे नौ करोड़ अठहत्तर लाख बहत्तर हज़ार दो सौ पचहत्तर क्वान्टिटी ट्रेड हुआ, जिसमें से तीन करोड़ अठारह लाख छियासठ हज़ार दो सौ पाँच क्वान्टिटी डिलीवरेबल क्वान्टिटी है। Thirty two point five six percent का डिलीवरी बाई हुआ है आज के दिन अगर हम बात करें यहाँ पे, जो भी देखने को मिला है बीस जनवरी को। ज़बरदस्त बाइंग जो चल रहा है स्टॉक में, आप देखेंगे यहाँ पे थर्टी टू परसेंट से भी ऊपर का बाइंग देखने को मिला है, वो भी इतना कह सकते हो क्वान्टिटी में thirty two point five six percent का ज़बरदस्त बाइंग चल रहा है दोस्तों। अगर हम बात करें और भी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देख लेते हैं, वीडियो को पूरा लास्ट तक तो आप देखते रहिए। और अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सारी चीज़ें एक एक करके हम देख लेते हैं वीडियो में यहाँ पे। और अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, पिछले दिन भी कह सकते हो काफ़ी ऊपर वॉल्यूम हमें देखने को मिला था, उसके मुकाबले तो आज के दिन कम है, बट डिलीवरी परसेंटेज पिछले से इंक्रीज हमें देखने को मिला है काफ़ी ज़बरदस्त, आप देखेंगे यहाँ पे। और according to Money Control user eighty four percent लोग कह रहे हैं बाई, सिक्सटीन परसेंट लोग कह रहे हैं सेल। आप देखेंगे eighty four percent, eighty four percent लोग कह रहे हैं बाई, सिक्सटीन यानी सोलह परसेंट लोग कह रहे हैं sell according to Money Control user. Community sentiment देखेंगे आप यहाँ पे eighty four percent of Money Control user recommend buying IRFC. बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। न्यूज़ देखेंगे यहाँ पे आप, विशेष भारतीय रेलवे अयोध्या के लिए दो सौ से अधिक कह सकते हो आस्था स्पेशल ट्रेन चलाएगी। अगर हम बात करें यहाँ पे विशेष, अगर अब बात यहाँ पे जो भी देखा जाए तो भारतीय रेलवे अयोध्या के लिए दो सौ से अधिक आस्था स्पेशल ट्रेन चलाएगी। विशेष ट्रेनों का संचालन बाईस जनवरी के बाद शुरू होगा और यात्री I R देखें IRCTC के वेबसाइट से भी टिकट बुक कर सकते हैं। तो इसका फ़ायदा IRCTC को भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिलेगा। करीब 200 ट्रेन सेवाएं पाइप देख सकते हो यहाँ पे पाइपलाइन में है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्योंकि भारतीय रेलवे 22 जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कह सकते हो समारोह के बाद अयोध्या के लिए आस्था स्पेशल ट्रेन चलाने की तैयारी कर रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पे, और इंडिया टुडे ने कई राज्यों के स्थाप देखेंगे आस्था स्पेशल ट्रेन सेवाओं के देखेंगे शुरुआती मार्गों तक पहुँची और पहुँच बनाई है, जो भी देखेंगे यहाँ पे।
एक और न्यूज़ निकल के है जहाँ पे आप बात करेंगे यहाँ पे, तो क्या आप अयोध्या यात्री की योजना बना रहे हैं दोस्तों? आप देखेंगे यहाँ पे भारतीय रेलवे इन राज्यों में से 200 आस्था या स्पेशल कह सकते हो विशेष ट्रेन चलाएगी दोस्तों। अगर हम बात करें 200 ट्रेन चलाने की यहाँ पे बात चल के आ रही है दोस्तों, अगर हम ध्यान जो कि यही न्यूज़ कुछ निकल के आया दोस्तों, आप देखेंगे यहाँ पे, तो ये भी कुछ अलग कह सकते हो साइट पर भी निकल न्यूज़ निकल के आया, उसके बारे में आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे तो एक और न्यूज़ निकल के आया, राम मंदिर रेलवे टू रन यहाँ पे Aastha special train to Ayodhya from 66 station. 66 station से कह सकते हो आस्था स्पेशल ट्रेन जो है रन होने वाला है। अगर हम तक देखें यहाँ पे तो here is the list of cities का भी लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है। जनवरी अठारह को यहाँ पे न्यूज़ निकल के आया था, आज से दो दिन पहले अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ये कुछ न्यूज़ लगातार निकल के आ रहा है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, जो कि सिटीज़ का नाम भी यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि आप पढ़ ही सकते हो, जो भी अगर हम बात करेंगे जहाँ से आस्था स्पेशल ट्रेन जो कह सकते हो रन होने वाला है यहाँ पे कुछ, ये कुछ न्यूज़ निकल के आ रहा है। बाकी दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आज की इस वीडियो में कुछ यही दोस्तों अगर हम बात करें तो था। बाकी अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि स्टेबल कंडीशन में स्टॉक रहता है तो मेरा रिकमेंडेशन होता है, मैं खुद बाई करता हूँ अपने आप में देखा जाए तो। बाकी आपका क्या रिकमेंडेशन है स्टॉक को लेकर, आपका क्या व्यू है? व्यू तो यहाँ पे अप अप साइड का ही देखने को मिल रहा है। और रेलवे का जैसे ही बजट अनाउंस होता है कह सकते हो कि और भी ज़बरदस्त अगर हमें बजट में कुछ देखने को मिल जाएगा तो कह सकते हो और ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिलेगा। अगर देखा जाए तो यहाँ पे रेलवे के सेक्टर के स्टॉक में ऑलरेडी काफ़ी बूम मतलब कह सकते हो एक तरह से तेज़ी में बना हुआ है रेलवे स्टॉक्स। और बजट अगर ऐसा कुछ हमें और भी ज़बरदस्त देखने को मिल गया तो कह सकते हो और तेज़ी में हमें देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों आपका क्या ओपिनियन है स्टॉक को लेके नीचे comment में जरूर बताइएगा। आज के लिए कुछ इतना ही, फिलहाल मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye. This video is only for education purpose.